2020-21 के बाद अभी एक ऐसा समय वापस दोबारा आ रहा है कि हम GOLDEN CROSS देख पाएंगे, और जब भी GOLDEN CROSS इतिहास में कभी भी हुआ है तो हमें एक बहुत ही बड़ा पंप देखने को मिला है और ये फिर से होने जा रहा है, जो मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि यहाँ से हम एक बहुत ही बड़ा मूव देखने वाले हैं बिटकॉइन में। जब बिटकॉइन में मूव आता है डेफिनेटली एक हमें सबसे बड़ा मूव किस में दिखेगा, वो है टॉप ऑल्ट कॉइन्स में। ऑल्ट कॉइन्स जो टीयर वन के हैं, इनमें आप ये बड़ा मूव देख पाओगे, बहुत ही आसानी से आपको इनमें एक अच्छा प्रॉफिट बनाने का मिल जाएगा। तो GOLDEN CROSS की बात करने के साथ साथ यहाँ पे आपको मैं दो चीज़ें बताने वाला हूँ, वो है SUI और सोलाना। SUI और Solana one of the top most projects हैं जो आप अभी बाय कर लेते हो तो इनमें प्रॉफिट डेफिनेटली मिलने ही वाला है, लेकिन क्योंकि इसमें एक और जो बड़ी चीज़ है वो ये है कि जब बुल रन आता है तो बुल रन में हमें MEME COINS में एक बड़ा प्रॉफिट देखने को मिलता है, और वो प्रॉफिट हमें किन कॉइन्स में मिलने वाला है वो भी मैं आपके साथ एक लिस्ट शेयर करने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं तीन कॉइन्स लाया हूँ SUI इकोसिस्टम के और तीन कॉइन्स लाया हूँ सोल इकोसिस्टम के। तो बहुत ही क्विकली इस चीज़ को कवर करेंगे, तो वीडियो को पूरा देखते रहना। अभी से लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। इसी के साथ हमारा Telegram ज्वाइन कर लो, वॉफ्ट ऑफिशियल आप सर्च कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ पे मैं सारी अपडेट सबसे पहले डालता हूँ ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करें। तो सबसे पहले वापस बिटकॉइन के ऊपर ही चलते हैं कि बिटकॉइन में ऐसा क्या है कि हमें यहाँ पे कंफर्मेशन मिल रही है कि अभी बुल रन आने वाला है। तो इस वक्त आप देख सकते हैं बीटीसी बासठ हज़ार तिरसठ हज़ार डॉलर के आसपास चल रहा है। और एक चीज़ हमेशा हम देख पाते हैं कि जब भी 25 मूविंग एवरेज और 35 मूविंग एवरेज, तो ये दोनों जब मंथली टाइम फ्रेम पे क्रॉस होती हैं तो बिटकॉइन बहुत ही बड़ा मूव हमें दिखाता है। अगर हम पिछला बात करें हिस्ट्री में जब जब हुआ है तब तक एक बड़ा प्रॉफिट देखने को मिला है। 2016-17 में बीटीसी पंप हुआ 2400% से जब GOLDEN CROSS हुआ था। तो जब भी GOLDEN CROSS होता है, GOLDEN CROSS होने के बाद ही हमें ये देखने को मिलता है। इसके बाद 2020-21 में लगभग 600% का मूव हमें देखने को मिला, अगेन GOLDEN CROSS होने के बाद ही। अब फिर से क्या कि GOLDEN CROSS हो चुका है, तो इसका मतलब ये है कि दोनों जो मूविंग एवरेज थी 25 एंड 35 क्रॉस कर चुके हैं मंथली टाइम फ्रेम पे, तो GOLDEN CROSS ऑलरेडी हो चुका है। यहाँ पे अभी हमें एक पंप देखने को मिलने जा रहा है। इस पंप के साथ साथ बीटीसी तो आप देख ही सकते हो कि सत्तर हज़ार डॉलर को क्रॉस करने ही वाला है, लेकिन हमें जो बड़ा मूव जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वो हमें मिलने वाला है SUI और सोलाना में और इसके MEME COINS में। तो एक्चुअल में मार्केट में अगर आप देखते हो तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कॉइन्स हैं, यानी कि इसकी कोई लिमिट नहीं है। यहाँ पे अगर हम टॉप की लिस्ट ही देख लेते तो यहाँ पे बीएनबी, सोलाना, यहाँ पे टॉन कॉइन है, कार्डानो, एवलांच, बड़े-बड़े एक से एक कॉइन पड़े हैं, लेकिन इनमें से वो बहुत कम प्रोजेक्ट है जो अभी डेडिकेटेडली अपनी डेवलपमेंट्स के ऊपर काम कर रहे हैं या फिर आगे बढ़ना चाह रहे हैं। तो उनमें से मैं SUI और सोलाना को सबसे ऊपर मानता हूँ। तो SUI coin की बात करें तो अभी 2.2 डॉलर के आसपास चल रहे हैं। अपने आप में ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। तो करंटली इसकी हम वैल्यू देख पा रहे हैं कि दो डॉलर से ऊपर तो जा ही चुकी है, 2.2 से यहाँ पे जब क्रॉस आएगा यानी कि इसको अगर ये इस रेजिस्टेंस को बीट करेगा तो उसके बाद ये 2.5 डॉलर के आसपास जाने वाला है। तो सुई इकोसिस्टम में भी हमें यहाँ पे एक बड़ा मूव देखने को मिलेगा, क्योंकि सुई में काफ़ी ज़्यादा ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो मीम प्रोजेक्ट्स हैं जो हमें एक अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं इन्हीं दिनों के अंदर। तो सोलाना से पहले हम इन्हीं कॉइन्स को कवर कर लेते हैं। तो सुई बेस्ड जो MEME COINS हैं इनमें आ जाता है सबसे पहला ब्लब के नाम से, बी एल यू बी के नाम से, पावर्ड बाय सुई आपके नाम से आपको मिल जाएगा। तो ये मिड 2024 में ही लिस्ट किया गया था, यानी कि अभी बिल्कुल नया प्रोजेक्ट है। हालांकि इसने बहुत अच्छा प्रॉफिट ऑलरेडी दे दिया है, लेकिन ये one of the best projects में से एक है। करंटली इसकी वैल्यू चल रही है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स डॉलर के आसपास, यानी कि छः सात सेंट के आसपास चल रही है। तो ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें ऐसा नहीं कि लिस्टिंग होने के बाद वैल्यू बिल्कुल नीचे आ गई, बल्कि यहाँ पे आप देख सकते हो वैल्यू जो इसका ऑल टाइम हाई है वो बार बार हिट हो रहा है। तो यहाँ पे अगर ये रेजिस्टेंस ब्रेक होता है तो यहाँ पे जो एक्सपेक्टेंसी लगाई जा रही है वो ये है कि ये दस सेंट तो ऑब्वियसली जाएगा ही जाएगा, लेकिन इसको हम फिफ्टी सेंट से लेकर वन डॉलर तक भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं, यानी कि ईजिली यहाँ पे आप फाइव एक्स से लेकर टेन एक्स तक का प्रॉफिट बना सकते हैं। दूसरा जो हमारा कॉइन है यह है सुई मैन। तो सुई मैन इसके नाम में ही सुई खुद में ही है। तो ये कॉइन ऑलरेडी हमें एक दिन के अंदर लगभग साठ परसेंट का प्रॉफिट दे चुका है। तो इसकी वैल्यू चल रही है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स डॉलर के आसपास। तो आप देख सकते हैं अभी जो MEME COINS आते हैं इनकी वैल्यू ऐसा नहीं कि जिसमें काफ़ी ज़्यादा जीरोस हो, बल्कि इनमें एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ जीरोस ही रहती हैं। लेकिन इसी के साथ साथ यहाँ पे एक पोटेंशियल भी काफ़ी ज़्यादा रहती है ऐसे कॉइन्स की, क्योंकि कम्युनिटी एंगेजमेंट ही काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। कम्युनिटी एंगेजमेंट के साथ साथ टोकनॉमिक्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाए जाते हैं। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये भी 2024 में ही लॉन्च किया गया। इसके एक बिलियन की टोटल सप्लाई है। बहुत ही बड़ा पोर्शन इन्होंने लिक्विडिटी पूल का परमानेंटली बर्न कर दिया ताकि यहाँ पे डिफ्लेशनरी प्रेशर बनाया जाए, यानी कि इस कॉइन की वैल्यू को ऊपर ले जाया जाए। तो इसमें भी आप बाइंग कर सकते हैं, यानी कि इसमें अभी भी एक बहुत बड़ा प्रॉफिट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि इसकी जो सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस की लिस्टिंग है वो अभी पेंडिंग है, यानी कि कोई सेंट्रलाइज एक्सचेंज के ऊपर ये नहीं देखने को मिला। और इसी के साथ ये भी मैं कहना चाहूँगा जो ब्लब है, ब्लब कॉइन भी हमें Binance जैसी बड़ी एक्सचेंज के ऊपर देखने को मिल सकता है, क्योंकि ऑलरेडी करंटली ये एम ई एक्स एक्सचेंज के ऊपर आ चुका है। अब तीसरे कॉइन की बात करेंगे, अगेन तीसरा कॉइन हमारा सुई बेस्ड कॉइन। अब इसकी वैल्यू भी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स डॉलर के आसपास चल रहा है, यानी कि अगेन छः सात सेंट के आसपास चल रहा है। तो फड अपने आप में एक नेगेटिव वर्ड है। फड हम पहले भी बोलते थे कि फड करना इसका मतलब है कि नेगेटिव न्यूज़ फैलाना, लेकिन ये एक बहुत ही इनोवेटिव प्रोजेक्ट है जो कि अगेन मीम ड्रिवन ब्रांडिंग इन्होंने करी है। 2023 में इन्होंने फ्री में एयर ड्रॉप्स भी बांटे थे, लेकिन, लेकिन अभी भी इनका जो मेन मकसद है वो यही है, इन्होंने साफ साफ लिखा हुआ spread fun stupidity and Sui, यानी कि सुई इकोसिस्टम के ऊपर ही काम कर रहा है, उसको फ्यूल कर रहा है। और यहाँ पे जो टोकनॉमिक्स है इसको इन्होंने फडनॉमिक्स के नाम से रखा हुआ है। इसमें बर्न ही ये बीस परसेंट की सप्लाई कर रहे हैं, यानी कि बीस परसेंट बहुत ही बड़ा अमाउंट है जो ऑलरेडी ये सप्लाई करने जा रहे हैं। बर्न सप्लाई लेकिन यहाँ पे दिखा रहे हैं twenty four point five one percent. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इकोसिस्टम में भी इनका बहुत बड़ा एक लंबी लिस्ट बन चुकी है।
जिसमें टर्बोस है जो कि डिफाई है, सेटस है, अगेन डिफाई, आफ्टरमैथ, फिर लैंडिंग प्रोग्राम्स है, परपेचुअल्स हैं, ओरेकल्स हैं, तो बहुत कुछ है। तो ये एज ए MEME COIN शुरू हुआ था, लेकिन करंटली ये बहुत ही बड़ा इकोसिस्टम बना चुका है, one of the strongest Sui based meme coins में से एक बन चुका है, तो इसमें आप बाइंग कर सकते हैं। तो फट कॉइन के साथ साथ अभी हम बात करने वाले हैं सोलाना के बारे में और सोलाना के MEME COINS के बारे में। तो सोलाना एक ऐसा कॉइन है जो अभी फिफ्थ पोजीशन पर चल रहा है, यानी कि फिफ्थ रैंक है इसका अकॉर्डिंग टू मार्केट कैप, क्योंकि इसका मार्केट कैप है 69, जो कि ऑलमोस्ट 70 बन गए, 70 बिलियन डॉलर के आसपास, और बीएनबी का 83 बिलियन डॉलर के आसपास। इसका डायरेक्ट कंपटीशन है बीएनबी के साथ, यानी कि टॉप मोस्ट ऑल्ट कॉइन्स की बात करें तो इथेरियम, बीएनबी और सोलाना ही है जो कि आपस में ही तीनों आपस में कम्पीट करते हैं। लेकिन इथेरियम बहुत ही ज़्यादा ऊपर है, उसके साथ कम्पीट करना इतना आसान नहीं है। लेकिन ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है सोलाना जो हमें यहाँ से भी three X to five X तक का प्रॉफिट दे सकता है। करंटली इसकी वैल्यू चल रही है डेढ़ सौ डॉलर के आसपास, लेकिन ये हज़ार डॉलर तक की पोटेंशियल रखता है। तो मैं 2025 तक इसकी वैल्यू एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि पाँच सौ डॉलर तो बहुत ही ईजिली क्रॉस हो ही जाएगी। तो सोलाना एक ऐसा कॉइन है जिसके इकोसिस्टम में बहुत ज़्यादा इनोवेटिव प्रोजेक्ट्स आए हैं, लेकिन हम जो बात करने वाले हैं वो है कि इनोवेटिव MEME COINS भी आए हैं इसमें। तो MEME COINS भी इसकी एक बहुत ही लंबी लिस्ट है जिसमें मीम लाइफ है, डॉग वी फैट है, बॉन्क, इससे पहले बॉन्क और बॉम्ब बहुत ज़्यादा चले थे, मायरो, वैन, गुआकामोल, काफ़ी ज़्यादा कॉइन्स आए थे इसमें। तो सोलाना की जो लिस्ट है इसमें कोई लिमिट नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा कॉइन्स हैं, क्योंकि बहुत ही एक से एक बढ़कर प्रोजेक्ट्स हैं। लेकिन हम यहाँ पे तीन कॉइन्स की लिस्ट लेकर आए हैं, जिसमें सबसे पहला पॉप कैट, हालांकि ये MEME COIN है लेकिन फिफ्टी फिफ्थ पोजीशन पर है अकॉर्डिंग टू मार्केट कैप, और इसकी वैल्यू डेढ़ डॉलर के आसपास चल रही है। तो ये भी hundred percent community owned and immutable project है और ये हमेशा ही सोलाना का एक मोस्ट ट्रेंडिंग MEME COIN रहा है। इसकी अगर हम कम्युनिटी देखते हैं तो Twitter एक्स के ऊपर भी काफ़ी अच्छी क्वांटिटी है, और अगर हम Telegram देखते हैं तो ये भी अच्छी है। और यहाँ पे जो मेन चीज़ दिखती है वो ये है कि इनके जो फॉलोअर्स दिख रहे हैं वो सारे के सारे जेन्युइन फॉलोअर्स दिख रहे हैं, ऑर्गेनिक फॉलोअर्स दिख रहे हैं, यानी कि जितनी भी फॉलोइंग है वो सभी के सभी ऑर्गेनिक है, पूरी की पूरी इनकी कम्युनिटी ऑर्गेनिक है। तो पॉप कैट में आप एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि इसका अगर हम ऑल टाइम हाई देखें तो वो वन पॉइंट फाइव डॉलर के आसपास ही गया है, और अभी इसका रेजिस्टेंस फिर से मीट हुआ है, और ये रेजिस्टेंस अगर ब्रेक हो जाता है तो इसमें डेफिनेटली दो से ढाई डॉलर तक की वैल्यू जा सकती है। अब हम नेक्स्ट कॉइन की बात करेंगे, again Solana based MEME COIN है, तो हमेशा जो भी सोलाना बेस्ड MEME COIN होगा उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा ऊपर होगी। तो वो है डब्ल्यू आई एफ, जिसकी वैल्यू ऑलमोस्ट तीन डॉलर के आसपास चली, टू पॉइंट एट डॉलर के आसपास, लेकिन ऑल टाइम हाई इसका पाँच डॉलर के आसपास गया था, जो कि चार पॉइंट पचासी डॉलर के आसपास गया था। तो ये one of the largest Solana MEME COIN है जिसका मार्केट कैप भी बहुत ज़्यादा है, और इन्होंने पहले फंड रेजिंग कैंपेन्स भी करी थी जिसमें इन्होंने बहुत बड़ा अमाउंट गेन भी किया है, यानी कि लोगों को इसके ऊपर बहुत ज़्यादा विश्वास है। तो इसका मतलब ये है कि ये ऐसा प्रोजेक्ट है जिसकी कम्युनिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और ये 43 क्रिप्टो एक्सचेंजेस के ऊपर ऑलरेडी है।
तो इस पर हम ट्रस्ट ईजिली कर सकते हैं। तीसरा हमारा जो कॉइन है ये है cats in a dog world, M E W के नाम से इन्होंने ये प्रोजेक्ट बनाया है, जिसको म्यू भी बोल सकते हैं। इसकी value zero point zero zero six dollar के आसपास चल रही है और लेकिन इसका जो ऑल टाइम हाई है वो एक सेंट के आसपास गया था। ये भी उन प्रोजेक्ट्स में से एक है जो कि मीम कॉइन्स तो हैं, सोलाना बेस्ड मीम कॉइन है, लेकिन वैल्यू ऐसा नहीं है कि एक बार ऊपर आने के बाद बिल्कुल ही डेड हो गया। तो यहाँ पे इसकी वैल्यू अच्छी चल रही है। मेरी एक्सपेक्टेशन ये है कि अभी इसकी लिस्टिंग और भी ज़्यादा एक्सचेंजेस के ऊपर आ सकती है, लेकिन अगर हम करंटली देखें तो ये KuCoin, M E X C, H T X, O K X, Bybit, Gate लगभग सारी बड़ी एक्सचेंजेस के ऊपर आ चुका है, लेकिन इसकी लिस्टिंग की पॉसिबिलिटी है कि ये Binance के ऊपर आ सकते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे मुझे लग रहा है कि इसमें एक अच्छा प्रॉफिट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और इन्होंने पार्टनरशिप करी है लोकस के साथ, जिससे ये है कि थ्री डी एनिमेटेड सीरीज़ बनाने वाले हैं। तो ओवरऑल देख सकते हैं कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है ये भी। तो सुई के आपने देखे प्रोजेक्ट्स जो कि बिल्कुल स्टार्टिंग की रेंज में है, और सोलाना के देखे आपने जो कि मेच्योर प्रोजेक्ट्स दिख रहे हैं, लेकिन प्रॉफिट इनमें भी काफ़ी ज़्यादा अभी भी पॉसिबल है। तो ये थे हमारे तीन तीन प्रोजेक्ट्स, दोनों प्रोजेक्ट्स के, और सोलाना और सुई की बात हमने करी, और बीटीसी का जो GOLDEN CROSS है वो पॉसिबल होने वाला है, क्योंकि पॉसिबल तो हो चुका है, उसका इंपैक्ट जो है वो पॉसिबल होने वाला है। लेकिन आपका क्या मानना है इसके बारे में एक बार नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। किसी और कॉइन के बारे में, टोकन के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए नीचे कमेंट करो। और इसी के साथ हमारा चैनल Wolf Trade सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप तक आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन हमेशा पहुंचते रहें। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।